दोस्तों आज की वीडियो में चेस का बल्किंग फेज के लिए और कटिंग फेज के लिए दोनों शुरू दिखाई ट्रेनिंग के शुरू में दिखाया है बल्किंग फेज के लिए जब आप साइज गेन करते हैं यह सभी एक्सरसाइज जो इस वीडियो में दिखाया है, इनके चार वर्किंग सेट, आठ से बारा रेप के बीच, मैसिम वेड, जिससे आपका मसल फेल कर जाए आठ से बारा रेप के बीच, ज्यादा से ज्यादा एक दो रेप उपर नीचे हो सकता है, इससे ज्यादा गरी, और डिकलाइंग बैंच और बार डिक्स में से आपको एक ही करें काफी है, क्योंकि दोनों ही आपकी लोड चैस पर इंफेक्ट ज्यादा डालते हैं, तो इसमें लोड यही रहेगा, क्योंकि रेप्रेंज थोड़ा कम है, अब जब आप कटिंग फेज में जाते हैं, तो एक इस एक साइज वही रहेंगी, बस यह है कि एक तो हमा आइसोलेसिन मोमेंट ज्यादा एड कर देते हैं, जैसे अब यह दिखाया इसमें, कटिंग फेज गा, इसमें रेप्रेंज आपका रहेगा, बारा से सोला रहेगा, वो सतरा ठारा भी जा सकता है, नीचे बहुत कभी है तो रेस्ट टाइम भी कट हो जाएगा, क्योंकि जितना हैवी लोड लेंगे, उतना रेस्ट टाइम ज्यादा हमें चाहिए होता है, तो बल्किंग फेज में थोड़ा सा रेस्ट ज्यादा, यानि दो मिनिट के आसपास, कटिंग फेज में आपका रेप्रेंज बढ़ गया, लोड कम हो गया, तो एक से दो मिनिट के विए, एक से डेड मिनिट भी चल जाएगा, तो एक्सरसाइज भोग ज़्यादा चेंज नहीं होता है, आइसोलेसन मुझें बढ़ जाता है, कमपार्ण मुझें टेकाद हो जाता है, क्योंकि हम थोड़ा सा डाइट बे होते हैं, अ यह दोनों शेडूल आप गेनिंग फेज में हैं या करनिंग फेज में उसके अकोडिंग आप इसको कर सकते हैं और आट से बारा वीक इसको करें डेफिनेटली रेजल्ट मिलेगा आपकी आफ़र से ही और एक लास्ट में अगर मैं टिप दूं तो ट्रेनी से पहले राइट मै मैं बार-बार बोलता हूँ बोईल पोटेटो एग वाइट कर्ड और थोड़ा से कोई फ्रूट यह आइडियल डाइट है दो से डाइगंटे पहले आप लें आपको फूल एनरजी में पूरे वर्काउट में क्वांटिटी अपने बोड़ी बेट के अकॉड़िमें थैंक्